Hello friends, welcome and welcome back to my channel. तो एग्जिस्टिंग चीज़ों से किस तरीके से आप अपनी कर्टन को you know tie कर सकते हो, साथ ही साथ फेस्टिव सीज़न के टाइम पे उन्हें एक डिफरेंट लुक भी दे सकते हो। तो अगर ये आपको आइडियाज़ पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो दोनों कंडीशन में आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ही देना है। तो चलो और देर ना करते हुए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो आपको अपने हाथों में पूरे कर्टन को इस तरीके से पकड़ना है कि उसकी पतली पतली और ढेर सारी प्लीट्स बन जाएं, क्योंकि जितनी ज़्यादा प्लीट्स बनेंगी कर्टन उतना ही खूबसूरत लगेगा। और जो आप मैं यहाँ लुक दिखाने की कोशिश कर रही हूँ वो बहुत ही घना और बड़ा बन बनेगा। तो इस तरीके से, और जब भी आप अपने हाथों में पकड़ लें तो ये भी ध्यान रखें कि जो प्लीट्स अंदर हों आप उसे पकड़ के उसकी प्लीट्स बना के फिर से अपने हाथों में पकड़ लें, जिस तरीके से मैं यहाँ करके दिखा रही हूँ। और फिर इस तरीके से आपको अपनी इस बैंगल में you know ये कर्टन का पोर्शन डालना है और उसे आधा निकालना है, जिस तरीके से हम हाफ बन बनाते हैं। और आपको ये ध्यान रखना है कि आप यहाँ पे कांच की चूड़ियाँ मत यूज़ करें, अदरवाइज़ वो टूट जाएंगी। और यहाँ पे मेटल की बैंगल यूज़ कर रही हूँ, वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती हैं और आपको you know मनचाहा लुक देंगी। और एक बात का आप और ध्यान रखें कि जो भी बैंगल आप यूज़ करें वो थोड़ी छोटी होगी साइज़ में, क्योंकि तो वो मतलब ज़्यादा लुक अच्छा देगी और बहुत you know अच्छे से पकड़ उसकी जो रहेगी फैब्रिक को लेकर वो बहुत स्ट्रॉन्ग रहेगी और वो गिरेगी नहीं या ऐसा कुछ नहीं होगा। और एक बात का और आपको ध्यान रखना है कि जो बहुत मोटे कॉटन के पर्दे होते हैं उसके साथ भी ये ट्राई मत करें, क्योंकि वो उस पर ये लुक बन ही नहीं पाएगा और आपकी बैंगल टूट जाएगी या you know ख़राब हो जाएगी। तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा सुंदर सा फ्लावर सा लुक एक आ गया है। और ये आप चाहें तो इसे थोड़ा बड़ा बना सकते हो, आप चाहें तो इसे छोटा रखें। और अगर आपके कर्टन you know दो कंट्रास्ट कलर में हैं या आप ऊपर you know sheer वाले कर्टन यूज़ करते हो, बैक साइड में इस तरीके से कर्टन ब्लैक आउट वाले कर्टन है, तो आप दोनों को भी मर्ज करके एक लुक बना सकते हो और वो बहुत अच्छा लगेगा। और ये काफ़ी you know different look देगा आपको जब भी कोई फेस्टिवल हो, दिवाली या कोई ऐसे टाइम पे, क्योंकि कर्टन वगैरह के पास अगर आप दिए या कैंडल रखते हो तो जलने के भी चांसेस रहते हैं। तो ये फ्लोर को भी टच नहीं करेगा और बहुत अच्छा लुक देगा, जैसा आप यहाँ पे देख सकते हो।
सेकेंड लुक में भी मैं आपको दिखा रही हूँ बैंगल से ही इसे भी बनाना है और जिस तरीके से हम समटाइम्स अगर हम रूम में होते हैं हमें बहुत रोशनी नहीं चाहिए बट थोड़ी सी रोशनी भी चाहिए तो ये लुक आप कर सकते हो। आप इसे जिस हाइट पे रखना चाहें उस हाइट पे अपनी बैंगल रखें और हर एक प्लीट्स को इस तरीके से निकाल दें। ये भी काफ़ी अच्छा लुक देता है। आप वैसे you know not जो मार्केट में मिलती हैं हमें कर्टन के साथ मिलती हैं वो समटाइम्स बहुत ज़्यादा हाइट पे होती हैं और वो उतनी अच्छी नहीं लगती हैं। और ये थर्ड आइडिया मैं बता रही हूँ किस तरीके से आप अपने you know rubber band को, क्रंचीज़ को, आज आजकल जिस तरीके से you know बहुत कलरफुल से और डिफरेंट तरीके के रबर बैंड आते हैं, आप उनको भी यूज़ करके अपने कर्टन को बहुत डिफरेंट और मनचाहा लुक दे सकते हो।
तो अगर वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलें, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और फ्रेंड्स के साथ भर भर के शेयर भी करें। Thanks for watching and don't forget to be classy and be yourself. Bye.